मोबाइल परचेज करने पर जीएसटी का बेनिफिट कैसे ले? iPhone15 दोस्तों अभी रिसेंटली लॉन्च हो गया है, तो मेरे पास काफी सारे कमेंट आए कि सर आपने सारे टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बना दी, ये iPhone15 के ऊपर एक वीडियो बना दो प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ, यानी कि मैं iPhone15 लेने जा रहा हूं तो क्या मैं जीएसटी का बेनिफिट ले सकता हूं, या मैं कोई भी मोबाइल परचेज कर रहा हूं तो क्या मैं उस जीएसटी का फायदा ले सकता हूं, टैक्स का बेनिफिट ले सकता हूं। तो गाइस आज की वीडियो में पूरा डिटेल में आपको समझाने जा रहा हूं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ। तो वीडियो होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को आप एंड तक देखें और स्किप ना करें। नमस्कार, मैं दीपक बैंसला आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। गाइस चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों कमेंट करें, प्यार दें वीडियोस को, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए ऐसा ही अच्छा कंटेंट बनाते रहें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे लाल बटन है उसको प्रेस करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आप उसे मिस ना करें। साथ ही अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं करा है इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, लिंक्डइन पर या फेसबुक पर, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, क्लिक करके ज्वाइन कर लें। तो क्या सर सच में हम कोई मोबाइल परचेज कर रहे हैं और उसके ऊपर जीएसटी पे करते हैं तो उसका जीएसटी का बेनिफिट ले सकते हैं? दोस्तों बिल्कुल आप ले सकते हो। कैसे लेना है, आपको यहाँ पे दो कंडीशन फुलफिल करनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों कंडीशन है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और भी कई सारे क्लॉजेज हैं, कई सारी कंडीशंस हैं जो कि नॉर्मल है, बहुत ही जनरल है। ऑब्वियसली अगर आप कोई भी आईफोन परचेज कर रहे हो, कोई भी mobile phone purchase कर रहे हो तो आपने बिल तो लिया होगा, आपके पास mobile phone भी आ गया होगा। तो कुछ जनरल सी कंडीशन है जिनको मैं वीडियो में डिटेल में नहीं समझाऊंगा, वो मैंने हालांकि डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप डिस्क्रिप्शन जाके पढ़ लेना, वरना वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी, राइट। तो अभी मैं बात कर रहा हूं सिर्फ दो ऐसी कंडीशन के बारे में जो आपको फुलफिल करनी है। नंबर वन, पहले तो ये कि आप एक GST Registered Person होने चाहिए, यानी कि आपके पास अपना जीएसटी नंबर होना चाहिए अगर आपको जीएसटी का बेनिफिट लेना है मोबाइल खरीदते वक्त। ऐसा नहीं है कि मेरे पास जीएसटी नंबर नहीं है तो मैंने दोस्त का जीएसटी नंबर लेके दे दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों। आपको अपना जीएसटी नंबर है तो आपको वो यूज करना है अपने मोबाइल खरीदने पर, तो आप उसका बेनिफिट ले लेंगे। इसका मतलब आप कुछ ना कुछ बिजनेस कर रहे हैं, आप चाहे ट्रेडिंग का काम कर रहे हैं, चाहे आप होलसेल का काम कर रहे हैं, चाहे आप सर्विस दे रहे हैं, तो किसी भी सिनेरियो में आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप जीएसटी नंबर के बेसिस पे अपना इनपुट जो है यानी कि बेनिफिट जीएसटी का ले सकते हैं नया मोबाइल खरीदने पर। सेकंड, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने वो mobile phone purchase करा है अपने बिजनेस के लिए, और साथ ही यहाँ पे दोस्तों ऐड करूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या कि आप उसको यूज करोगे अपने बिजनेस के लिए, पर्सनल पर्पस के लिए यूज नहीं करोगे। सो, इसलिए जीएसटी लॉ के हिसाब से अगर आप mobile phone purchase कर रहे हैं अपने बिजनेस के लिए तो आप उसे जो है अपने बिजनेस के लिए, for the furtherance of business के लिए ही यूज करें, पर्सनल यूज ना करें। अब आपके मन में सवाल होगा सर ऐसा पॉसिबल कैसे है, अगर मैं mobile phone ले रहा हूं, चलो मैंने अपने बिजनेस के लिए, मेरे पास जीएसटी नंबर है, मैंने बिजनेस के लिए खरीद लिया, तो अब ये कैसे आइडेंटिफाई होगा कि वो कितना मेरे बिजनेस के लिए यूज हो रहा है और कितना मेरे पर्सनल यूज हो रहा है? दोस्तों इसको आइडेंटिफाई करना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है उतना, लेकिन फिर भी जीएसटी लॉ कहता है, इस चीज का हमें ध्यान रखना है कि हमें लॉ क्या कहता है। देखिए लॉ की हमें जो है नॉन कंप्लायंसेस नहीं करनी है, हमें अंडर द कंप्लायंसेस में रह के ही सारा काम करना है, राइट। इसलिए लॉ कहता है कि भाई आप अपने बिजनेस के लिए खरीदो और बिजनेस के लिए यूज करो, पर्सनल के लिए यूज मत करो, वरना आपको जीएसटी का बेनिफिट नहीं देंगे। तो दोस्तों ये दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दो कंडीशन थी जो मुझे लगता है कि आपके शेयर करूं। अच्छा, अब बात करते हैं एग्जांपल की। लेट्स सपोज अभी रिसेंटली iPhone 15 लॉन्च हो चुका है इंडिया के अंदर। iPhone 15 प्रो के बात करते हैं हम एक सौ अट्ठाईस जीबी की, जिसका प्राइस है कितना, एक लाख चौंतीस हजार नौ सौ रुपए का दोस्तों हमें प्राइस मतलब मोबाइल लेना है। अगर मैं आज की डेट में मोबाइल लेने जाऊं तो आपको मिलेगा एक लाख चौंतीस हजार नौ सौ रुपए का। सो पहले इसका ब्रेकअप समझते हैं, जिसके अंदर से जो एक्चुअल में मोबाइल की जो कॉस्ट है, यानी कि जब डीलर से लेंगे तो एक लाख चौदह हजार तीन सौ बाईस प्लस अठारह परसेंट जीएसटी जो आपका होता है बीस हजार पांच सौ अठहत्तर रुपए का, तो टोटल आपके जो मोबाइल की वैल्यू आती है, प्राइस आता है, वो आता है one lakh thirty four thousand nine hundred. So that means आपने जो जीएसटी पे करा है बीस हजार पांच सौ अठहत्तर का, इसका आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट, आपका इसका जीएसटी इसके अंदर आपको बेनिफिट मिल जाएगा दोस्तों, अगर आपके पास अपना जीएसटी नंबर है और आप उसको अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहे हैं और बिजनेस के लिए खरीद रहे हैं। सो ये दोनों कंडीशन फुलफिल करके आप अपने आईफोन का, किसी भी mobile phone का जो है यहाँ पे आप बेनिफिट ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आईफोन जो आपका है, यानी कि आपका जो mobile phone है, उसको आप अपनी बुक्स के अंदर, आप अपने बिजनेस के अंदर उसको आप एसेट दिखाएंगे और उसके ऊपर आप अलग से पंद्रह परसेंट डेप्रिसिएशन हर साल क्लेम कर सकते हैं। यानी कि जैसे लेट्स सपोज, जैसे मैंने बताया अभी एक लाख एक लाख चौदह हजार तीन सौ बाईस का मोबाइल आपको पड़ेगा, क्योंकि अट्ठारह परसेंट जीएसटी का तो आपने बेनिफिट ले लिया, तो एक्चुअल में आपको मोबाइल कितने का पड़ा, एक लाख चौदह हजार तीन सौ बाईस का। तो एक लाख चौदह हजार तीन सौ बाईस का पंद्रह परसेंट ईयरली अगले पांच सालों के लिए आप अपने बिजनेस के अंदर बेनिफिट ले सकते हैं। इसका मतलब एक लाख चौदह हजार का जो पंद्रह परसेंट कैलकुलेट होगा उसको आप खर्चा एज अ डेप्रिसिएशन दिखा सकते हैं अपने बिजनेस के अंदर, जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, आपका टैक्स भी कम बनेगा। सो गाइस ये दोस्तों मैंने एक एडिशन यहाँ पे पॉइंट बता दिया आपको कि आप जो है नया मोबाइल खरीदने पे जीएसटी का बेनिफिट तो ले सकते हैं, साथ ही आप अपने इनकम टैक्स के अंदर भी फायदा यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा। इसी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसे ही वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। Thank you.